अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूँगा आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था कि 2022 के नए प्रोसीजर में कैसे टेम्प्रोरी से परमानेंट में कन्वर्ट करना आपका membership को, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए मैं आज आप लोग को बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपना प्रोफाइल में लॉगिन कर लेना है, जिनका भी टेम्प्रोरी membership है। लॉगिन करने के बाद इलेक्ट्रॉनिक सर्विसेज में जो ऑप्शन है कन्वर्ट temporary to permanent, उस पर क्लिक करना है। जिनका ऐड न्यू रिक्वेस्ट का ऑप्शन है सिर्फ उन वही कर सकते हैं अभी फ़िलहाल। जिनका रिजेक्ट होने की वजह से ये डिजेबल हो चुका है वो नहीं कर सकते। उनको पहले saudi council ऑफिस में कांटेक्ट करना पड़ेगा, वहाँ पे जाके वो लोग इनेबल करेंगे या फिर वो खुद से भी आपका सर्टिफिकेट को अपलोड कर देते हैं। ठीक है, तो जिनका ऑप्शन है उनको बता रहा हूँ। ये ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है ऐड न्यू रिक्वेस्ट। ये पेज लोड होने में थोड़ा टाइम लग सकता है, तो आप वेट करिएगा। ये देखिए, ये पेज ऐसा खुल के आएगा। अब यहाँ पे मैं नीचे आ जाता हूँ। पहले ये ऑप्शन नहीं आता था कन्वर्ट temporary to permanent करने के लिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ये सिलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आता था, सीधा आपका अटैचमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आता था। अब क्योंकि ये नया ऑप्शन है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या सिलेक्ट करना है। मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में बताया है लास्ट टाइम, आप लोग देख सकते हैं जिसने नहीं देखा है कि क्या-क्या चेंजेज हुआ है टेक्नीशियंस के लिए, इंजीनियर्स के लिए। और फ़िलहाल यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं वो टेक्नीशियन के लिए है। तो टेक्नीशियन के पास, जिनके पास पहला ऑप्शन है एक साल का ट्रेनिंग प्रोग्राम का certificate after high school. High school के बाद अगर किसी के पास एक साल आपका सर्टिफिकेट में मेंशन किया हुआ चाहिए, वहाँ पे मेंशन किया हुआ रहेगा कि आपने एक साल का ट्रेनिंग लिया है, जो भी फील्ड रहेगा आपका। फॉर एग्जांपल मान लीजिए किसी ने वाटर ट्रीटमेंट का एक साल का कोर्स किया, या फिर बॉयलर का किया है, या होम इलेक्ट्रिशियन का किया है, वह उनके पास अगर उस तरह का सर्टिफिकेट है और उनको membership लेना है तो ये ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपका स्पेशलाइजेशन पूछा जा रहा है। ये अरबिक में लिखा हुआ है, इसको अगर आप ट्रांसलेट करेंगे इंग्लिश में तो देखिए मैं दिखा दे रहा हूँ ट्रांसलेट करके। <clears throat> ये स्पेशलाइजेशन यानी क्या आपका स्पेशलाइजेशन है। तो अगर आपने वाटर ट्रीटमेंट का किया है, इलेक्ट्रिशियन का किया है, बॉयलर का किया है, तो वो सेलेक्ट करना है। तो चलिए एग्जांपल पे मैं इलेक्ट्रिशियन सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे ग्रेजुएशन ईयर कब आपने किया है ये कोर्स, तो ये हिजरी में आ रहा है, अरबिक में, इसको आप इंग्लिश में कर लीजिएगा, जॉर्जियन पहले ईयर सेलेक्ट करना। फॉर एग्जांपल किसी ने 2013 में किया है तो सबसे पहले आप ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ पे दो, चलिए मैं मान लेता हूँ 2013 में। मंथ, जो भी मंथ रहेगा, मार्च अप्रैल मई, वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। डेज़ यानी अप्रैल के कौन से डेज़ में आपने कंप्लीट किया वो सिलेक्ट कर लेना है, वो आपका सर्टिफिकेट में <clears throat> ऑलरेडी रहेगा। यहाँ पे ऑप्शन है ग्रेजुएशन कंट्री, आपने कौन सा कंट्री से किया है। चलिए फॉर एग्जांपल मैं मान लेता हूँ किसी ने इंडिया से किया है, ठीक है, ये इंडिया। यहाँ पे जो भी इंस्टीट्यूट, कॉलेज या स्कूल से आपने किया रहेगा वो यहाँ पे लिखना है। जैसे मान लीजिए ट्रेनिंग मेरे एरिया में जमशेदपुर झारखंड में राबिया एक अच्छा इंस्टीट्यूट है, वहाँ से बहुत लोग करते हैं, तो मैं यहाँ पर राबिया इंस्टीट्यूट जमशेदपुर लिख दूँगा। पूरा एड्रेस भी लिख सकता हूँ यहाँ पे, स्लैश झारखंड, झारखंड भी लिख दूँगा। ये सब आप कैपिटल में लिखिएगा, ठीक है, झारखंड, झारखंड कोमा इंडिया, ये पूरा मैं लिख दिया यहाँ पे। अब आपको आना है नीचे, अब इसको आपको टिक कर लेना है। ये क्या बोल रहा है कि आप एग्री कर रहे हो कि जो भी सर्टिफिकेट सबमिट कर रहे हैं वो जेन्युइन है, वो फेक नहीं है। अगर फेक होता है तो फिर आप पे कार्रवाई की जाएगी, जो यहाँ का लीगल रूल है उसके अकॉर्डिंग कार्रवाई की जाएगी। उसके बाद नीचे क्या करना है, आपको स्कैन कर लेना अपना सर्टिफिकेट। पहला ऑप्शन में ट्रेनिंग प्रोग्राम सर्टिफिकेट, जो मेन सर्टिफिकेट रहता है जो आपका इंस्टीट्यूट से इशू किया जाता है कि आपने एक साल का वहाँ से कोर्स किया है, उसको यहाँ पे अपलोड करना है। मेक श्योर ये अच्छे से क्लियर पीडीएफ में स्कैन कर लीजिएगा पहले ही आप। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है ये एकेडमिक रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे आप अपने इंस्टीट्यूट को बोल सकते हो कि वो एक लेटर बना के दे कि आपने वहाँ से पढ़ाई की है, वो लेटर को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास मार्कशीट है वो भी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। ये थर्ड ऑप्शन है saudi council का एक्नॉलेजमेंट लेटर, जो डाउनलोड करके उसमें आपका मेल आईडी, कॉन्टैक्ट नंबर, फिर आप वहाँ पे एक्नॉलेज करते हैं, सिग्नेचर करते हैं कि आपका सब कुछ सही है, रूल्स के अकॉर्डिंग आप कर रहे हैं, वो लेटर यहाँ पे अपलोड करना है। वो लेटर को कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको लिंक दे दूंगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसको भी अपलोड कर देना है। उसके बाद और कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, बस ये सिंपल सा प्रोसेस है। फिर आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट कर देंगे, मैक्सिमम 21 डेज़ का टाइम लगता है। 21 डेज़ में वो लोग रिव्यू करके आपका membership को परमानेंट बना देते हैं। 21 डेज़ से पहले भी हो सकता है, हो सकता है वन वीक में हो जाए, 3-4 दिन में ही हो जाए, वो डिपेंड करता है, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे। सेम ऑप्शन है ये सेकंड वाले सेकंड वाले के लिए भी और थर्ड वाले के लिए भी। थर्ड वाला में क्या है, सिक्स मंथ का ट्रेनिंग प्रोग्राम। अगर किसी का मेंशन किया हुआ सर्टिफिकेट में कि सिक्स मंथ किया है कोर्स, वही ये ऑप्शन को सिलेक्ट करिएगा। उसी तरह ये जो सेकंड ऑप्शन है इसमें क्या है, one year vocational training program in the field of maintenance after high school. Vocational training program क्या होता है, ये एक चाइना चाइना में ज़्यादातर ये इस तरह का स्टडी होता है। बाद में इसको भी बहुत सारे कंट्री ने कॉपी किया, वो चीज़ अब इंडिया में भी होता है। इसमें <clears throat> सिर्फ कोई बंदा को उसका काम से रिलेटेड ही पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है प्रैक्टिकली, और वो लोग आपको सिर्फ सर्टिफिकेट इशू करते हैं, इसमें मार्कशीट वगैरह नहीं देते। लास्ट ईयर इस तरह का बहुत से लोगों के पास सर्टिफिकेट था जिसमें क्या हो रहा था लोगों में, आ, जिसमें लोगों को क्या हो रहा था कि वो saudi council of engineers में सबमिट कर रहे थे तो वो मार्कशीट भी मांग रहे थे। तो क्योंकि वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपको मार्कशीट इशू नहीं होता है तो दिक्कत हो रहा था उस समय। तो अब यहाँ पे मार्कशीट अपलोड करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये ऑप्शन अगर आप सेलेक्ट करेंगे सेम उसी तरह का ऑप्शंस आएगा जो मैंने फर्स्ट वाले में बताया वन ईयर का ट्रेनिंग प्रोग्राम का। तो उसी हिसाब से आपको सब कुछ सिलेक्ट कर लेना है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं इसको भी पूरा करके नहीं बता रहा हूँ क्योंकि सेम है वो भी। आपको अपना मेन सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है, एकेडमिक रजिस्ट्रेशन में आपका इंस्टीट्यूट या जहाँ से भी ट्रेनिंग आपने लिया है उनसे एक लिखवा लेना है लेटर कि आपने वहाँ से किया है, वो डालना है यहाँ पे। और यहाँ पे आपका saudi council का एक्नॉलेजमेंट लेटर। तो ये तीनों का लगभग सेम था। अब हम आते हैं इसका चौथा ऑप्शन पे। ये चौथा और ये पांचवा ऑप्शन, ये दोनों आपका सेम रहेगा। देखिए यहाँ पे बता रहा है at least five years vocational experience certificate. ये एक्सपीरियंस सऊदी का कोई कंपनी का एक्सपीरियंस लेटर है तो वो डाल सकते हो उस पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का स्टम्प करके। मैंने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में बताया है ये इस चीज़ को। यहाँ पे वोकेशनल एक्सपीरियंस लिखा हुआ है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि कोई कॉलेज इंस्टीट्यूट का होना चाहिए, नहीं आपका कंपनी का है तो भी आप यहाँ पे उसको अपलोड कर सकते हैं। ये ऑप्शन भी है सेम, यहाँ पे भी आप कर सकते हो। तो चलिए मैं ये ऑप्शन का आपको दिखाता हूँ। ये दोनों ही दोनों ऑप्शन को अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो सेम ऑप्शन आएगा वहाँ पे अपलोड करने के लिए। तो पहले मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ एक्सपीरियंस लेटर के बेस पे। देखिए मैंने एक्सपीरियंस लेटर का ऑप्शन वाला सिलेक्ट कर लिया तो इसमें देखिए बहुत सारा कुछ हट गया, कॉलेज फिलअप करना या फिर कब पास आउट किया वो सब कुछ यहाँ से गायब हो गया। सिर्फ आपको अथॉरिटी का नाम लिखना है कि भाई आपको जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इशू किया गया है और आप सबमिट कर रहे हो, ये कौन सी अथॉरिटी आपको प्रोवाइड कर रहा है।
तो जो भी आपका कंपनी का नाम है, पूरा कंपनी का नाम लिखिएगा। उसके बाद वो मेन पेज यहाँ पे अपलोड करिएगा और saudi council का एक्नॉलेजमेंट लेटर यहाँ पे अपलोड करिएगा। बस इतना ही करना है। तो नहीं है, ये अनटिक रहेगा तो अपलोड ही नहीं होगा, तो इसको टिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देना है। ये सिंपल सा प्रोसेस है। सेम ऑप्शन इसमें भी आपको मिलेगा, वो अगर ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आपका अथॉरिटी का नाम, यहाँ पे वही आपका जो लेटर रहेगा वो लेटर और saudi council का एक्नॉलेजमेंट लेटर। ये ऑप्शन को सिलेक्ट करने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि saudi council का रिक्वायरमेंट ही है पाँच साल का एक्सपीरियंस। जब मैंने कॉल करके बात करा तो उन्होंने क्लियर बोला कि पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आप लोग भी इस चीज़ को कंफर्म कर सकते हैं। अब हम आते हैं ये ऑप्शन पे, हाई स्कूल और वोकेशनल डिप्लोमा या फिर इंडस्ट्रियल हाई स्कूल डिप्लोमा। ये ऑप्शन क्या है? ये ऑप्शन भी सेम है जो आप सिक्स मंथ ट्रेनिंग प्रोग्राम का सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे उस समय मिलेगा, या फिर सेकंड वाला या फिर फर्स्ट वाला। तो चलिए मैं ये भी दिखा देता हूँ। ये ऑप्शन को उन लोगों को सिलेक्ट करना है जिनके पास हाई स्कूल की certificate, saudi council of engineers ने कहा हाई स्कूल के बेस पे भी वो परमानेंट करेंगे, तो जिन्होंने हाई स्कूल क्लियर किया है उस हिसाब से membership ले सकते हैं। हर एक कंट्री का हाई स्कूल का क्राइटेरिया अलग होता है, तो आपका कंट्री का जो है वो अगर आपने सही में कंप्लीट किया तो उस बेस पे कर सकते हो। या फिर इसमें भी वोकेशनल डिप्लोमा है, देखिए वोकेशनल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होता है तो उसको यहाँ पे डिप्लोमा मेंशन किया गया है, सेम है। यहाँ पे इंडस्ट्रियल हाई स्कूल डिप्लोमा है, यानी आईटीआई, जो लोग आईटीआई करते हैं इंडिया में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट्स, उसको भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो आप लोग। तो बेस्ट रहेगा ये ये ऑप्शन को वो लोग सेलेक्ट करें जो अपना हाई स्कूल का सर्टिफिकेट के बेस पे membership ले रहे हैं। डिप्लोमा या फिर वोकेशनल सर्टिफिकेट के लिए ऑलरेडी अलग ऑप्शन है, तो ये ऑप्शन को सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए सब हो गया। अब बाकी रह गया vocational licence, two year diploma, three year diploma और वन ईयर डिप्लोमा। तो ये वोकेशनल लाइसेंस वाला ऑप्शन को आपको सेलेक्ट नहीं करना है। जिनके पास टू ईयर का डिप्लोमा है वो ये ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, जिनके पास थ्री ईयर का है ये सेलेक्ट करेंगे, और जिनके पास वन ईयर डिप्लोमा है वो ये ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ, फॉर एग्जांपल थ्री ईयर डिप्लोमा या फिर टू ईयर डिप्लोमा, ये तीनों में आपको सेम ही ऑप्शन मिलेगा, जिस तरह से पहले मिलता था उस तरह का ऑप्शन मिलेगा। तो ये थ्री ईयर डिप्लोमा को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ।
यहाँ पे सेम आपको पहले स्पेशलाइजेशन सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं कारपेंटर कर लेता हूँ। कारपेंटर का अभी तो हो नहीं रहा saudi council, तो मैं एसी का कर लेता हूँ। ये एसी कर लिया। सेम यहाँ पे आपको ईयर सेलेक्ट करना है, कौन से ईयर में आपने पास आउट किया है। इसको इंग्लिश कर लीजिएगा। यहाँ पे जो भी ईयर है वो ईयर आप फिलअप करिएगा। यहाँ पे कंट्री मांगा जाएगा, तो कंट्री चलिए मान लेते हैं पाकिस्तान से किसी ने किया है, तो यहाँ पे पाकिस्तान। अब पाकिस्तान से आपने कौन सा कॉलेज से किया, आपका कॉलेज का नाम यहाँ पे लिखना होगा आपको, यहाँ पे नाम। उसके बाद इसको सेलेक्ट कर लेना है, टिक करके नीचे आइए। नीचे पहला ये जो ऑप्शन है, आप जो मेन पेज रहता है जहाँ पे लिखा हुआ रहता है कि आपने डिप्लोमा का कोर्स किया है कितने साल का, थ्री ईयर का, तो वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद बैक मांगा जा रहा है आपका डिप्लोमा का बैक साइड, तो अगर उसमें अटेस्टेशन किया हुआ है तो आप वो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। हालांकि टेक्नीशियंस के लिए अटेस्टेशन ज़रूरी नहीं है, तो अगर इनकेस आपके पास अटेस्टेड किया हुआ नहीं है बैक साइड में, तो आपका कॉलेज का स्टम्प वगैरह आप लगवा के वो भी अपलोड कर सकते हैं बैक साइड में, या फिर यहाँ पे आप मार्कशीट को कर सकते हैं। उसी तरह पे तीसरा ऑप्शन में भी आपको एकेडमिक रजिस्ट्रेशन मांगा जाता है, तो ये भी आप अपना कॉलेज से ले लीजिएगा, वो आपको लिख के देंगे कि आपने वहाँ से कौन सा कोर्स किया है, कौन से ईयर में किया है वो, या फिर वो नहीं है तो फिर आप अपना मार्कशीट को कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपके पास तीन मार्कशीट है तीन साल का, या छः मार्कशीट है, तो सबको एक ही पीडीएफ में स्कैन करके यहाँ पे अपलोड करिएगा। उसके बाद चौथा ऑप्शन में saudi council का एक्नॉलेजमेंट लेटर, बस ये अपलोड करके आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है और कुछ नहीं करना, बस इतना ही प्रोसेस है। ये तीनों ऑप्शन आपको सिलेक्ट करने पे सेम ऑप्शन देगा यहाँ पे सिलेक्ट करने का, चाहे आप वन ईयर का सिलेक्ट करो, टू ईयर का करो या थ्री ईयर का करो। तो बस इतना ही सब प्रोसेस है और कुछ नहीं करना है। तो I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी उन लोगों के लिए जिनको टेम्प्रोरी से परमानेंट में कन्वर्ट करना है। कोई और भी डाउट है कमेंट करके आप पूछ सकते हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.